जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अक्टूबर माह के पहले दो दिनों के तुला राशि फल के बारे में। एक अक्टूबर का दिन और दो अक्टूबर का दिन आपके लिए कैसे होने वाले हैं, इन दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होंगी, क्या योग बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, कौन से ग्रह राशि बदलेंगे और उन ग्रहों के प्रभाव से किस तरह का आपके जीवन पर प्रभाव होगा, तो जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। एक अक्टूबर का दिन शुक्रवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है। इस दिन अश्लेषा नक्षत्र रहेगा। पुष्य नक्षत्र सुबह तक होगा, उसके बाद अश्लेषा नक्षत्र लग जाएगा। चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में होंगे। शिव नाम का भी योग बनेगा और सूर्य जो है कन्या राशि हस्त नक्षत्र में होंगे। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक। अब दो अक्टूबर का दिन, ये शनिवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है। पितृपक्ष की एकादशी, इसको इंदिरा एकादशी के नाम से जाना जाता है। बहुत ही उत्तम दिन है। अश्लेषा नक्षत्र रहेगा, सिद्ध नाम का योग बनेगा। चंद्रमा सुबह कर्क राशि में होंगे, उसके बाद सिंह राशि में चले जाएंगे। सूर्य कन्या राशि में, हस्त नक्षत्र में। और दो ग्रहों का राशि परिवर्तन है इस दिन, दो बड़े ग्रह राशि बदलेंगे दो अक्टूबर के दिन। इस दिन बुध का राशि परिवर्तन कन्या राशि में, शुक्र का राशि परिवर्तन वृश्चिक राशि में। इन ग्रहों के राशि परिवर्तन से एक साथ कई कई ग्रहों की युति होंगी, उनसे भी योग बनेंगे। तो इन सभी का जो प्रभाव है वो कैसा आपके लिए रहने वाला है, चलिए विस्तार से जानते हैं। पहले हम बात करेंगे एक अक्टूबर के बारे में और ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है। एक अक्टूबर का दिन चंद्रमा कर्क राशि में होंगे। इस दिन जो आपका जो मन है वो दान पुण्य के काम में ज़्यादा लगेगा और इस तरह के काम आपको बड़ा मानसिक शांति देने वाले होंगे, सुकून देने वाले होंगे। अपने निवेश और अपनी जो योजनाएं हैं उनको ज़्यादा लोगों के सामने आप खुलकर ना रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। अपनी योजनाओं को गुप्त ही रखें। अपने परिवार को पर्याप्त समय दें, उनके लिए वक्त निकालें। अगर आप वक्त नहीं निकाल पा रहे हैं, उन्हें महसूस कराएं कि आप उनका ख्याल रखते हैं, उनके साथ अच्छा वक्त बिताएं, शिकायत का मौका ना दें, चाहे परिवार में फिर वो आपके मा, माता पिता आते हैं या बाकी सदस्य आते हैं।
इस दौरान प्रेम संबंध अच्छा रहेगा, रोमांटिक मुलाकात हो सकती है जो आपकी खुशी में तड़के का काम कर सकती है। आपका रवैया बड़ा ईमानदार होगा, स्पष्टवादी होगा। लोग आपकी दृढ़ता, आपकी क्षमता को पहचानेंगे। लोगों के साथ बात करने में आप अपना काफ़ी समय आज व्यतीत करने वाले हैं, तो ज़रूरी बातें आप ज़रूर करें, लेकिन बातों के चक्कर में आप अपने काम को न छोड़ दें, इस बात का ध्यान रखें। आप जो योजनाएँ बना रहे हैं, अधिकांश योजनाएँ आपकी सफल होंगी। अपनी योजनाओं पर आप काम करते दिखेंगे। आप अपने कामकाज पर भी ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। योजनाओं को सफल बनाने के लिए आप अपने सहकर्मियों का समर्थन भी पाएंगे। कुछ बातचीत के जरिए अपने काम को आगे बढ़ाने का काम करेंगे। इस राशि के जो व्यापारी हैं उनकी सोच बड़ी प्रखर होगी, जिसकी वजह से उनको प्रशंसा मिल सकती है और सम्मान के पात्र बन सकते हैं। यानी प्रशंसा और सम्मान दोनों आज आपको अपने व्यापार में, अपने सामाजिक जीवन में देखने को मिलेंगे। आर्थिक रूप से आज आप खुद को सुरक्षित महसूस कर सकते हैं, स्ट्रांग महसूस कर सकते हैं और कुछ यात्राओं का योग भी बनेगा या आपके लिए पारिवारिक छुट्टियों का ये एक समय हो सकता है जहां आप बाहर कहीं जा सकते हैं। परिवार के साथ बिताया गया समय आपको बड़ा आनंद में लगेगा। सामाजिक रूप से काफ़ी सक्रिय रहेंगे और जो इस राशि के सिक्सटी प्लस लोग हैं वो आज सामाजिक रूप से काफ़ी सक्रिय रहने वाले हैं। कुछ मीटिंग्स वगैरह में वो जा सकते हैं, कुछ ज़रूरी कामकाज का हिस्सा बन सकते हैं। अगर आप विवाह अविवाहित हैं तो आज शादी के प्रस्ताव आ सकते हैं, कहीं ना कहीं से कुछ रिश्ते आपके लिए आ सकते हैं। रोमांस के लिए आज का दिन अच्छा है, कुछ अच्छी यादें आपको खुश करेंगी और विदेशों से भी किसी तरह का कोई आज खैर खबर आपके लिए आ सकती है। हो सकता है रिश्ता भी विदेश से आ जाए, तो ऐसी भी उम्मीदें आज के लिए बनी हुई हैं। सोशल मीडिया पर ज़्यादा समय बीतेगा, शाम का समय, और आपकी जो वाणी होगी वो भी सबका मन मोहने वाली होगी, आपके विचार बड़े मन मोहने वाले होंगे। तो कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। अब हम बात करते हैं दो अक्टूबर के बारे में। दो अक्टूबर का दिन एकादशी का दिन है, इंदिरा एकादशी है ये। जो पितृपक्ष में एकादशी आती है उसको इंदिरा एकादशी कहा जाता है। पितृपक्ष जो होते हैं यही अपने पितरों को प्रसन्न करने के लिए होते हैं। ये एकादशी जो हैं ये भगवान विष्णु को समर्पित होती हैं। कहते हैं इस दिन जो जातक व्रत रखता है उसके पितृ प्रसन्न होकर मोक्ष पाते हैं, उसके पितृ प्रसन्न होते हैं और उनको मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो इस दिन आप भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करें, आराधना करें और मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते रहें पूरे दिन। मन ही मन अगर आप इस व्रत मंत्र का जप करते हैं तो इस दिन भगवान विष्णु का आशीर्वाद आपको ज़रूर प्राप्त होगा।
अब राशिफल के बारे में जानते हैं तो इस दिन बुध का राशि परिवर्तन है और आपकी राशि के स्वामी शुक्र का राशि परिवर्तन है। इनका प्रभाव भी आज से देखने को मिलेगा, बुधादित्य योग भी बनेगा। शिक्षा से जुड़े हुए लोगों को अच्छी प्रगति होगी। आपकी रुचि के विषयों में आपका ज्ञान बढ़ेगा। आज आप वो कार्य करेंगे जो आपको पसंद है, उन्हीं की तरफ आप ज़्यादा प्रेरित रहेंगे, उन्हीं को आप करना चाहेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में आज कामयाबी मिलनी तय है। अगर आप किसी भी प्रतियोगिता में बैठते हैं, पेपर है आपका, या किसी भी तरह के शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हैं, तो आज बिल्कुल चमकने वाले हैं आप। नवीन तरीकों से समस्याओं को सुलझाने का कार्य करेंगे और इसके लिए आपकी जो अपनी विशेष प्रतिभा है उसके लिए आपको एक पहचान मिलने वाली है। व्यवसायी हैं आप तो व्यवसायिक क्षेत्र में आप प्रशंसा के पात्र बनेंगे। आपका पदोन्नति हो सकती है, आपकी लोकप्रियता बढ़ सकती है, आमदनी भी बढ़ेगी और आपके खर्चे कुछ कम होते हुए इस दिन दिखाई देंगे। बचत और आपके आत्मविश्वास के स्तर को आज बढ़ावा मिलेगा। आपका पारिवारिक जीवन आरामदायक रहेगा, सुखद रहेगा। आपका जीवन साथी आज आपकी बड़ा देखरेख करने वाला होगा, प्रेम करने वाला होगा, जिससे आपको मन ही मन बड़ी प्रसन्नता होगी। चाहे आप कहें नहीं, लेकिन मन ही मन काफ़ी प्रसन्न होने वाले हैं। आप प्रेम जीवन में हैं तो यहाँ प्रेम जीवन में थोड़ा सा अपने दिमाग को ठंडा रखें, अच्छे से पेश आएँ। किसी धार्मिक स्थान पर आज आप जा सकते हैं जहाँ जाकर मन को शांति मिलेगी। तो ये दिन आपके लिए काफ़ी अनुकूल है। दो ग्रहों का राशि परिवर्तन भी है जिनका प्रभाव आपको आगे आने वाले दिनों में ज़रूर देखने को मिलेगा। व्यापारियों के ऊपर और आपकी जो भौतिक सुख सुविधाएँ हैं उनके ऊपर इन ग्रहों का प्रभाव विशेष रूप से होने वाला है। ये आपको अगली वीडियो में ज़रूर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।